हेलो दोस्तो आज हम जानेंगे रेकेंड पिनियन गेर का यूज कहां होता है और इसकी क्या पहचान है rack and pinion gear का use ऐसी साफ्टो पर power transmission के लिए किया आता है जिनकी access एक दूसरे के समानतर नहीं होती है और ये access एक दूसरे को नहीं काटती है rack and pinion gear का use उन जोगों पर भी होता है जहां पर linear motion को rotary motion में convert करना हो या rotary motion को linear motion में convert करना हो इस gear के पहचान होती है कि इसमें एक gear तो गोल होता है जैसा कि ये है और एक gear लंबाई में होता है जैसा कि ये है लंबा gear rack कहलाता है और गोल gear pinion कहलाता है